Namaskaar sathiyo, मैं हूं अंकित और आपका एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने चैनल meditoptv में। आज भी हम आपके लिए एक और महत्वपूर्ण जानकारी लेके आए हैं। कृपया video को last तक देखें और पूरी जानकारी प्राप्त करें। चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, आज की जानकारी में हम आपको बताएंगे Hemoglobin A1c test यानी HbA1c test के बारे में। HbA1c test को ग्लाइकेटेड Haemoglobin या ग्लाइकोसाइलेटेड Haemoglobin के नाम से भी जाना जाता है। दोस्तों, ये जो HbA1c test होता है ये पिछले 2 से 3 महीने का हमारे शरीर के अंदर ब्लड शुगर लेवल का रिकॉर्ड बताएगा कि पिछले 2-3 महीने में हमारे अंदर शुगर लेवल कितना चल रहा है। इसको जांच कराने के लिए, जैसे मान लो आपने किसी प्रोसीजर के लिए टेस्ट कराया, जनरली शुगर चेक कराते हैं आप कोई भी प्रोसीजर कराने जा रहे हो तो आपका शुगर बढ़ा हुआ आया, उसके बढ़े हुए होने का कारण कुछ और भी हो सकता है। तो एक बार में किसी के बढ़े हुए शुगर के टेस्ट से उसे डायबिटीज नहीं कहा जा सकता। उसके लिए हमें उसकी मॉनिटरिंग करना बहुत ज़रूरी होता है। मॉनिटरिंग करने का तरीका है उसका फास्टिंग शुगर चेक कराना, रैंडम शुगर चेक कराना कि आपका फास्टिंग में कितना है और रैंडम में कितना है। जब आपने फास्टिंग और रैंडम दोनों शुगर चेक कराए, उसमें फ्लैक्चुएशन आया, उसमें पता लगा कि भी बढ़ा हुआ आ रहा है, तो डॉक्टर साहब को एडवाइस करेंगे कि आप HbA1c test कराइए। HbA1c की रिपोर्ट आने के बाद अगर उसमें 5.7 से नीचे है, यानी कि आप बिल्कुल नॉर्मल है, आपकी शुगर बिल्कुल ठीक है। 5.7 से ऊपर या 6.4 तक आ रहा है तो वो प्री डायबिटिक लोगों का आता है, यानी कि आपको डायबिटीज होने की संभावना है, शुगर होने की संभावना है, आपको अपना शुगर कंट्रोल करना होगा, नहीं तो आप डायबिटिक हो जाएंगे। और 6.5 से ऊपर आता है तो यानी कि आपको शुगर है। और उसमें भी पता लगता है 6.5 से ऊपर कितने परसेंट आ रहा है, उसी हिसाब से शुगर लेवल का पता लगता है कि भाई 7 पे इतना, 8 पे इतना आ रहा है, 9 पे इतना आ रहा है, 10 पे इतना आ रहा है, 12 पे इतना आ रहा है। तो उसके हिसाब से पता लगता है कि आपके लास्ट 2 से 3 महीने में आपकी शुगर, आपके शरीर में ब्लड शुगर लेवल कितना चल रहा है। मान लो अगर आप डायबिटिक भी हैं, यानी कि आप शुगर के भी मरीज हैं, तो भी डॉक्टर्स आपको बोलेंगे कि आप 2 से 3 महीने बाद ये टेस्ट कराते रहें, ताकि आप जो मेडिसिन खा रहे हैं, आप अपना शुगर भी चेक कर रहे हैं, तो साथ के साथ इस जांच के द्वारा यह भी पता लग जाए कि 2 से 3 महीने में आपका शुगर लेवल कितना चल रहा है, आपकी ज़्यादा शुगर तो नहीं बढ़ रही है, जिससे आपको ज़्यादा खतरा तो नहीं होगा। दोस्तों HbA1c test के लिए फास्टिंग रहने की कोई ज़रूरत नहीं है, यानी अगर आप खाली पेट भी नहीं हैं तो ये टेस्ट आप करा सकते हैं। EDTA वायल में इसका सैंपल जाएगा, लैब वाले आपका सैंपल कलेक्ट करेंगे और उसमें खाली पेट रहने की कोई ज़रूरत नहीं। दोस्तों, हमने आपको इतनी महत्वपूर्ण जानकारी दी, उम्मीद है कि आपको हमारे द्वारा दी गई जानकारी पसंद आई होगी। अगर आपको हमारी जानकारी अच्छी लगी हो, वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ के साथ अपने दोस्तों के साथ भी वीडियो को शेयर करें। जल्द ही मिलते हैं अगली नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।